हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कोटक डिलाइट कार्ड के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, पर्टिकुलर जो कार्ड है वो एक इंटरनेशनल कार्ड है। आप इसको इंटरनेशनली यूज़ कर सकते हैं, कोई भी आपका इंटरनेशनल पेमेंट करने के लिए या कोई परचेज़ करने के लिए। दूसरी जो बात है, ये जो कार्ड है particularly near field communication technology पर काम करता है, यानी कि इससे आप कॉन्टैक्टलेस पेमेंट भी कर पाएंगे, जिसकी जो लिमिट है पर डे की वो है अभी पाँच हज़ार एज़ पर आरबीआई। फिर जो कार्ड है ये पर्टिकुलरली वीज़ा के द्वारा इशू किया जाता है, जो कि एक वीज़ा का प्लेटिनम वर्जन है। फिर जो इसका सिक्योरिटी फीचर है वो है चिप बेस्ड कार्ड, जिससे कि ज़्यादा सिक्योरिटी आपको मिलती है रिलेटेड टू कार्ड क्लोनिंग या और कोई कार्ड से रिलेटेड जो भी सिक्योरिटी उसमें उनको कम करने के लिए। फिर बात करते हैं इसके फीचर्स, जो क्या क्या फीचर्स हैं इसके डिलाइट कार्ड के। सबसे पहले जो ये पर्टिकुलर कार्ड है उसमें आपको दस परसेंट का कैशबैक मिलता है अगर आप इस कार्ड का यूज़ करते हैं फॉर डाइनिंग, जो भी रेस्टोरेंट्स हैं उनमें। और फिर जो अगला फीचर है इसका वो है आपका जो आप दस परसेंट तक मूवी टिकट्स पर भी कैशबैक ले सकते हैं अगर आपका जो मंथली स्पेंड है वो दस हज़ार या उसके अधिक हो जाता है other than movie ticket booking. फिर जो अगला फीचर है वो है इसका है जो पर्टिकुलर होता है आपका सरचार्ज वेवर होता है in case of fuel refilling. तो अगर आप अपनी कार या मोटरसाइकिल या कोई भी व्हीकल में आप पेट्रोल डीजल डलवाते हैं तो उसमें एक परसेंट का जो सरचार्ज वेवर है वो भी आपको यहाँ पे मिलता है, लेकिन उसकी लिमिट है पर ट्रांजेक्शन चार सौ से चार हज़ार तक का फ्यूल आप एक बार में भरवा सकते हैं। उस ट्रांजेक्शन पे ही आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलता है। और जो मैक्सिमम फ्यूल सरचार्ज वेवर होता है वो एक पर्टिकुलर मंथ में चार हज़ार पाँच सौ से अधिक नहीं हो सकता है। अगले फीचर की बात करें कि जो आप ट्रेन टिकट्स बुकिंग करते हैं तो उसमें आपको हंड्रेड परसेंट जो भी सरचार्ज है वो वेवर मिल जाता है। और इसमें जो मैक्सिमम होता है वो five hundred rupees per calendar month होता है। अब अगले फीचर की बात करें तो इसका जो माइल स्टोन अवार्ड है उसमें आपको एक आ, जो मूवी टिकट्स हैं पीवीआर के वो आपको मिलते हैं। यदि आपका जो शॉपिंग है सिक्स मंथ में एक लाख पच्चीस हज़ार से अधिक हो जाती है तो उस केस में आपको चार पीवीआर के मूवी टिकट्स फ्री मिलते हैं, या इसके बदले आप सात सौ पचास रुपये भी कैशबैक ले सकते हैं। और अगर यही आप डबल शॉपिंग कर लेते हैं, यानी कि ढाई लाख एक साल में कर लेते हैं, तो उस केस में आपको आठ पीवीआर के मूवी टिकट्स या पंद्रह सौ रुपये कैशबैक ले सकते हैं। इन दोनों में से आप चूज़ कर सकते हैं।
फिर जो अगला फीचर है इस कार्ड का वो है आपका जो भी फ्रॉड फ्रॉडेंटली अगर ये कार्ड यूज़ होता है कहीं, तो अगर उसको आप आज रिपोर्ट करते हैं तो प्री रिपोर्टिंग का सात दिन पहले तक के जो भी ट्रांजैक्शंस हैं, जो भी लाइबिलिटी है, तो वो एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये तक कवर होती है। अब बात करते हैं इस कार्ड के एलिजिबिलिटी एंड फीस के बारे में। तो सबसे पहले अगर आपको ये कार्ड लेना है तो आपकी जो एज है वो 21 से 65 इयर्स होनी चाहिए और एक आप रेजिडेंट इंडियन ये यानी कि भारतीय नागरिक होने चाहिए। फिर इसकी ज्वाइनिंग फ़ीस की बात करें तो वो है उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये और जो इसकी एनुअल रिन्यूअल फ़ीस है वो है आपकी टू नाइन्टी नाइन रुपीज़। अब बात करें कैश विड्रॉल फ़ी की, तो इसमें जो भी आप ट्रांजैक्शन कैश विड्रॉल की तरह यूज़ करते हैं यानी कैश विड्रॉल करते हैं तो उस केस में आपको three hundred rupees for every ten thousand या उसका पार्ट वो चार्जेस लगते हैं। जैसे कि आपने मान लीजिए ग्यारह हज़ार रुपये एज ए कैश विड्रॉल किया तो उस केस में आपको 300 प्लस 300 यानी कि 600 रुपये की जो टोटल फीस लगेगी और इसमें जीएसटी शामिल नहीं है, जीएसटी इस पर अलग से होगा अठारह प्रतिशत के हिसाब से। फिर बात करते हैं इंटरेस्ट की, तो इंटरेस्ट देखा जाए तो इन जनरल जो इस कार्ड का है वो थोड़ा महंगा है। जनरली जो इंटरेस्ट होता है वो तीन परसेंट पर मंथ होता है, यानी कि thirty six month thirty six percent per year के हिसाब से। लेकिन इसमें जो इंटरेस्ट है वो आपका है three point five zero percent, वो जो हो जाता है बयालीस प्रतिशत एनुअलाइज के हिसाब से, यानी कि एक साल में आपको जो बयालीस परसेंट इंटरेस्ट पड़ता है यदि आप टाइम से इसके ड्यूज पेमेंट नहीं करते हैं तो। फिर इसमें जो एड ऑन कार्ड है वो आप ऐड करा सकते हैं, उसका जो चार्जेस हैं वो टू नाइन्टी नाइन पर कार्ड है। इसके अलावा जैसा कि आप जानते हैं ये पर्टिकुलर जो कार्ड है वो इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड है, तो उस केस में अगर आप इसका ट्रांजैक्शन करते हैं फॉरेन करेंसी के लिए या कुछ इंटरनेशनली परचेज करने के लिए इन डॉलर्स और अदर फॉरेन करेंसी, तो उस केस में जो मार्कअप फीस है वो है थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव परसेंट आपको फॉरेन एक्सचेंज कमीशन लगेगा। यानी अगर आप सौ रुपये सौ डॉलर के ट्रांजैक्शन करते हैं तो उस केस में आपको थ्री पॉइंट फाइव डॉलर का एक मार्कअप फीस देनी होती है अगर आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते हैं इस पर्टिकुलर क्रेडिट कार्ड के द्वारा। फिर बात करते हैं जो अगर आपका कार्ड है वो खो जाए या उसको री री इशू या रिप्लेसमेंट कराते हैं तो उस केस में आपको जो चार्जेस देने होते हैं वो देने होते हैं hundred rupees per card. Friends, thanks for watching this video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।